हमें कोई भी सॉफ्टवेयर डिफ़िकल्ट इसलिए नहीं लगता क्योंकि उसे सीखना डिफ़िकल्ट है, वो डिफ़िकल्ट इसलिए लगता है क्योंकि हमें उसका प्रॉपर वर्कफ्लो नहीं आता है। एक बार आप उस सॉफ्टवेयर के वर्कफ्लो को अच्छे से सीख जाओ तो आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा उस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने में और काम भी आपका बहुत ज़्यादा फास्ट होगा। अब बात आती है कि वर्कफ्लो को कैसे सीखे या इम्प्रूव करें। किसी भी सॉफ्टवेयर के वर्कफ्लो को इम्प्रूव करने के लिए आपको उसके शॉर्टकट्स सीखने ज़रूरी है और कुछ शॉर्टकट्स बनाने ज़रूरी है, बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपको वो सीक्रेट टिप्स एंड tricks पता होने चाहिए आपके वर्कफ्लो को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए। एंड कुछ ऐसे ही टिप्स एंड tricks मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा इस वीडियो में, जिसे यूज़ करने से आपका premiere pro का वर्कफ्लो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव और फास्ट हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैं कुछ सीक्रेट मसाला आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, तो मेक श्योर करें कि आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो जो सबसे पहली टिप है मेरे पास उसे कहते हैं मेकिंग सीक्वेंस प्रीसेट। अब इसमें क्या होता है कि हम premiere Pro में जब कभी भी कोई भी प्रोजेक्ट चालू करते हैं तो सबसे पहले हमें एक सीक्वेंस क्रिएट करना होता है। अब सीक्वेंस क्रिएट करने के तीन मेथड्स है। या तो आप यहाँ पर जाओ, क्लिक करके एक न्यू सीक्वेंस बना लो, या तो जाओ फाइल में न्यू सीक्वेंस, या तो सबसे ईजी एंड मेरा फेवरेट कंट्रोल एन प्रेस करो, शॉर्टकट है to create a new sequence. यहाँ पर बहुत सारे डिफ़ॉल्ट premiere Pro ने प्रीसेट्स दिए हुए हैं जो कि हम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यूजुअली ये जो डिजिटल एस एल आर है ये वाला प्रीसेट सिलेक्ट करता हूँ और फिर सेटिंग्स में जाके चेंजेस करता हूँ। तो अभी के लिए भी हम लोग यही प्रीसेट सिलेक्ट करेंगे, D S L R ten eighty thirty F P S. फिर हम जाएंगे सेटिंग्स में और यहाँ पर जो फ्रेम्स है वो मैं सेट कर दूंगा थर्टी एफ पी एस पे। और यूजुअली मैं मेरे वीडियोस टू के में डालना प्रेफर करता हूँ, भले ही मैं शूट फोर के में करता हूँ बट टू के मुझे एक सबसे स्वीट स्पॉट लगता है, तो मैं यहाँ पर वही सेटिंग्स डाल दूँगा two five six zero into one four four zero. Okay, फिर इन दोनों ही ऑप्शंस को मैं अनेबल कर दूंगा जो कि है मैक्सिमम बिट डेप्थ और मैक्सिमम रेंडर क्वालिटी जो कि हमें चाहिए। और फिर मैं यहाँ पर जाकर सेव प्रीसेट कर लूँगा। तो इस पर क्लिक करेंगे और फिर इसे मैं जो भी नाम देना चाहूँ वो दे सकता हूँ। मैं अभी के लिए नाम दे देता हूँ tutorial sequence, S E Q. All right, click करेंगे ओके पर। अब जैसे मैं ओके पे क्लिक करता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो एक प्रीसेट बन चुका है कस्टम ऑप्शन में। तो अब मुझे बार बार हमेशा जाकर you know digital S L R में जाके यहाँ पर इसे सिलेक्ट करके फिर सेटिंग्स में जाके चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। मैं डायरेक्टली इसे सिलेक्ट कर लूँगा, प्रेस करूँगा ओके पे और डायरेक्टली वो सेटिंग्स ले लेगा।
तो ये काफ़ी ज़्यादा काम आता है, स्पेशली अगर आप ऐस एक ही टाइप के बार बार प्रोजेक्ट सेटिंग्स यूज़ करते हो। तो क्योंकि मैं ट्यूटोरियल में एक ही टाइप के सेटिंग्स यूज़ करता हूँ तो मेरे लिए ये बहुत यूज़फुल है एंड I am sure कि आपको भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होंगे। अब जो नेक्स्ट स्टेप है मेरे पास आपके लिए वो है कस्टम रिपल डिलीट शॉर्टकट। याद है मैंने कहा था हमें कुछ शॉर्टकट्स अपने खुद के बनाने होंगे, तो वही हम यहाँ पर करेंगे। अब यूजुअली क्या होता है कि जब मैं Premiere Pro यूज़ कर रहा हूँ, मान लीजिए मेरे पास ये एक वीडियो है, इसमें मुझे कट करके ये बीच का सेक्शन नहीं चाहिए और ये एंड का सेक्शन चाहिए, तो हम लोग यूजुअली क्या करेंगे, हम रेजर टूल सेलेक्ट करते हैं, इसे कट करेंगे, यहाँ पर एक कट करेंगे, वी प्रेस करेंगे, इसे डिलीट करेंगे और फिर यहाँ से जाके इसे ज्वाइन करेंगे। अब चलो एक वीडियो है तो ठीक है, बट अगर मेरे पास ऐसी बहुत सारी लंबी बड़ी टाइमलाइन है, मेरे पास बहुत सारे वीडियोस है जहाँ पर स्पेसिफिक सेक्शंस मुझे सिलेक्ट करने हैं, तो ये बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा। तो इस मेथड को ईजी करने का एक बहुत ही ईजी वे मैं आपको बताता हूँ। तो आपको जाना है एडिट में, कीबोर्ड शॉर्टकट्स में, और यहाँ पर हमें दो शॉर्टकट ऐड करने हैं। अब मैं प्रेफर करता हूँ Z एंड एक्स पे से सेट करना, क्योंकि Z पे जूम टूल है और एक्स पे मास्क क्लिप का शॉर्टकट है, जो कि मैं इतना यूज़ नहीं करता। तो सबसे पहले हमें सर्च में जाके सर्च करना है ऐड एडिट, और इससे मैं ड्रैग कर लूँगा Z पे। आप जो भी इस पे ड्रैग करना चाहो, मतलब जो भी की पे आप इसे असाइन करना चाहो, वहाँ पर आप इसे ड्रैग कर दो। कोई कोई प्रेफर करते हैं W एंड क्यू पे से सेट करना, मैं प्रेफर करता हूँ Z एंड एक्स पे से सेट करना, ठीक है। तो ऐड एडिट हमने ऐड कर लिया है Z पे। अब मैं सर्च करूँगा रिपल डिलीट, इससे मैं ड्रैग कर लूँगा एक्स पे, ठीक है, एंड प्रेस करेंगे ओके। तो अब जब कभी भी मुझे इसमें एडिट करना है या कट करना है, मैं प्रेस करूँगा Z, इससे कट हो जाएगा। यहाँ पर जाऊँगा, ये सेक्शन मुझे नहीं चाहिए, Z, and फिर इसे सेलेक्ट करके X प्रेस कर लूँगा। बूम, काफ़ी ईजी। तो अभी मेरे लिए काफ़ी ईजी हो जाता है, मुझे कोई भी सेक्शन नहीं चाहिए, डिलीट कर लिया और ये अपने आप जॉइंट हो गया। तो बस इन दो कीज़ के हिसाब से मैं पूरी टाइमलाइन को एडजस्ट करके कट जॉइंट कट जॉइंट कर सकता हूँ, cut joint cut joint. Next step जो है मेरे पास आपके लिए वो है इंसर्ट क्लिप इन सीक्वेंस, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अब ये यहाँ पर मेरे पास एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, यहाँ पर काफ़ी सारे वीडियोस मैंने ऐड किए हुए हैं। अब अगर मुझे ये वीडियो जो मैंने अभी एडिट किया है उसे बीच में कहीं पे ऐड करना है, तो हम यूजुअली क्या करते हैं, हम यहाँ जाएंगे, इनको इस तरीके से पीछे मूव करेंगे, फिर इस वीडियो को ऐड करेंगे, फिर यहाँ पर अगर थोड़ा टाइम लाइन में एरिया बच गया है तो उससे फिर मैं एडजस्ट करूँगा ऐसे। तो ठीक है, ये एक वीडियो था तो समझ में आता है, बट अगर मेरे पास ऐसे तीन चार वीडियोस है जो मुझे अलग अलग टाइम में ऐड करने हैं तो ये काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस वीडियो को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल होल्ड करना है, और जहाँ पर भी मुझे इस वीडियो को ऐड करना है मैं वहाँ पर आके इसे छोड़ दूंगा। बूम, यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा। इसी तरीके से मान लीजिए मुझे यहाँ पर यहाँ पर ऐड करना है तो सिंपली वीडियो को सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल होल्ड करूँगा और इसे यहाँ पर जाकर छोड़ दूँगा एंड वो बीच में ऐड हो जाएगा बिना टाइमलाइन को डिस्टर्ब किए। तो बहुत ही सिंपल टिप है बट बहुत यूज़फुल है। अब जो नेक्स्ट टिप है मेरे पास आपके लिए वो है सेट फ्रेम साइज़। अब क्या होता है कि जैसे कि मेरे पास ये जो सीक्वेंस मैंने बनाया है ये 1920 बाई 1080 है और मान लीजिए मेरे पास कुछ यहाँ पर फुटेजेस है जो 4K में है, तो यूजुअली हमें क्या करना होता है कि यहाँ पर जाए, इसे ऐड कर दे वीडियो को, फिर हम देखते हैं अरे ये वीडियो तो बड़ा है, फिर यहाँ पर जाकर इफेक्ट कंट्रोल में जाके इसे एडजस्ट करते हैं इस तरीके से ताकि ये प्रॉपरली फिट हो। बट इसे ईजी मेथड में करने का सबसे ईजी वे है, ईजी मेथड में करने का सबसे ईजी वे है, बट इसका जो सबसे ईजी वे है वो है आपने एक बार इसे ऐड कर लिया, राइट क्लिक करिए और फिर यहाँ पर जाकर दो ऑप्शन है हमारे पास जो कि है स्केल टू फ्रेम साइज़ या सेट टू फ्रेम साइज़। आपको करना है set to frame size and boom, ये अपने आप इसे सेट कर लेगा। और अगर आप स्केल टू फ्रेम साइज़ करते हो तो स्केल आप देख सकते हो 100 ही है, बट उसने ऑटोमेटिकली वो 4K क्लिप को 1920 में एडजस्ट कर लिया है बिना स्केल को छेड़े। तो अगर आप एक 4K फुटेज को 1080p में फिट करना चाहो तो मैं बोलूँगा कि आप स्केल टू फ्रेम साइज़ करो, बट अगर आप एक 1080p फुटेज को 4K में फिट करना चाहो तो स्केल टू फ्रेम साइज़ करो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इस तरीके से आप जो भी वीडियो ऐड करो, जैसे कि मैंने और एक वीडियो यहाँ पर ऐड किया जो काफ़ी बड़ा है, तो राइट क्लिक करके मैं कर दूंगा scale to frame size and boom, ये फिट हो जाएगा। अगर आप चाहो तो इसे शॉर्टकट भी असाइन कर सकते हो, जिससे आप एक बटन क्लिक करते ही वो स्केल टू फ्रेम साइज हो जाएगा। अब यहाँ पर मेरे पास ये पूरी वीडियो है जो मैंने इस तरीके से एडिट की है और मुझे चाहिए कि मैं इस वीडियो का ये जो फ्रेम है इसे थंबनेल के लिए एक्सपोर्ट करूँ। आपको बेसिकली आपका जो टाइम इंडिकेटर है, जो भी आपको फ्रेम चाहिए उस पर प्लेस करना है। तो मान लीजिए ये मुझे फ्रेम चाहिए एंड फिर आपको अगर मैं इसे थोड़ा सा खींच लूँ, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा कैमरा का, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर ये पूछेगा कि कौन से फॉर्मेट में आपको चाहिए, तो मैं PNG सेट कर लेता हूँ और जो भी आप इसे नाम देना चाहो तो मैं इसे नाम दे दूँगा थंबनेल, ठीक है। एंड यहाँ पर आप पाथ दिया हुआ है, अगर आप चाहो तो पाथ को भी चेंज कर सकते हो। क्लिक करेंगे ओके पर और ये जो है इमेज ये डेस्कटॉप पे मुझे मिल जाएगा for my thumbnail. Super quick and easy. Next जो टिप है मेरे पास आपके लिए वो है adding markers to stay organise. तो जब कभी भी आप किसी भी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो ऑर्गेनाइज रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि फ्यूचर में अगर आपको कोई भी चेंजेस करने हो उस प्रोजेक्ट में तो आपको पता रहे कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है। तो इसका सबसे ईजी वे है जो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ वो है मार्कर्स ऐड करके। अब यूजुअली मार्कर्स ऐड करने के लिए आपको सिंपली एम प्रेस करना है आपके कीबोर्ड पे, जिससे ये मार्कर ऐड हो जाएगा। बट अगर मैं ऑल्ट होल्ड करके इस पर क्लिक करूँ तो ये मार्कर जो है ये स्प्लिट हो जाएगा दो सेक्शन में। फिर मैं इसे इस तरीके से ड्रैग कर सकता हूँ और ये एरिया को एक अलग एरिया जैसा मैं यहाँ पर डिफाइन कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और फिर जाऊँगा एडिट मार्कर में। मैं चाहूँ तो अलग कलर यहाँ पर दे सकता हूँ, इसे मैं नाम दे दूंगा, मान लीजिए ये इंट्रो सेक्शन है मेरे वीडियो का, इंट्रो नाम दे दूंगा। कुछ कमेंट ऐड करना है तो जैसे ऑलवेज माई इंट्रो मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ एंड क्लिक करेंगे ओके पे। तो यहाँ पर ये एडिट हो गया। तो अगर मैं इसे स्ट्रेच करना चाहूँ तो स्ट्रेच भी कर सकता हूँ। तो मान लीजिए ये जो 16 सेकेंड्स है ये मेरा इंट्रो है। तो यहाँ पर मार्कर देख के कोई भी बंदा समझ जाएगा कि ये मेरा इंट्रो है। तो इन केस अगर मैं इस प्रोजेक्ट को किसी और बंदे को फॉरवर्ड करता हूँ एडिट करने में तो उसे काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। तो अगर मुझे फिर से कुछ मार्कर ऐड करना है तो मैंने मार्कर ऐड कर दिया, इसे स्प्लिट कर लिया, इसे इस तरीके से स्ट्रेच करके यहाँ पर मैं जाऊँगा एडिट मार्कर में, यहाँ पर बोल दूँगा कि ये मेन लाइनअप है, तो मेन लाइनअप कलर मैं कोई भी अगेन दे सकता हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा इजी और काफ़ी ऑर्गेनाइज आपका प्रोजेक्ट हो जाएगा इस टेक्निक के थ्रू। अब जो नेक्स्ट टिप है वो है की फ्रेम प्रॉपर्टीज़ की। तो मान लीजिए मैंने इस फुटेज पे कुछ एडजस्टमेंट्स किए हैं, कुछ की फ्रेम एनिमेशंस किए हुए हैं, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर, बट यहाँ पर बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ है, तो मुझे थोड़ा सा ऑर्गेनाइज रहना पसंद है अगेन। तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर जाकर इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है शो ओनली की फ्रेम्ड प्रॉपर्टीज़। तो इस पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो ये सिर्फ वही प्रॉपर्टीज़ दिखाएगा जिस पे की फ्रेम्स है। एंड फिर और एक ऑप्शन मिलता है कि शो ओनली एडिटेड प्रॉपर्टीज़, मतलब कि ये वो प्रॉपर्टीज़ दिखाएगा जिस पे की फ्रेम है भी और ऐसे भी प्रॉपर्टीज़ जिस पे की फ्रेम नहीं है बट हमने चेंजेस किए हैं। जैसे ये रोटेशन मैंने कुछ हल्का सा रोटेट किया था तो ये जो है वो डिफ़ॉल्ट नहीं है, तो इसमें चेंजेस हुए हैं तो इसलिए वो दिखा रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है जब आपने बहुत सारे अलग अलग की फ्रेम्स ऐड किए हुए हो और आपको स्पेसिफिक किसी सेक्शन पे फोकस करके काम करना हो तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा काम आएगा ये टेक्निक। नेक्स्ट जो टिप है मेरे पास आपके लिए वो है डिफ़ॉल्ट ऑडियो ट्रांजिशन। अब बहुत बार क्या होता है कि हमारे पास एक अच्छा खासा लाइनअप होता है हमारे वीडियो का, बट जो ऑडियो ट्रांजिशन होता है, मतलब एक वीडियो से दूसरे वीडियो में हम जाते हैं और जो ऑडियो होता है ना उस उन दोनों वीडियो के बीच में हमें एक क्लिपिंग की साउंड आती है। तो यूजुअली उसे फिक्स करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर जाते हैं कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस करते हैं, जिससे एक कांस्टेंट ऑडियो फेड आउट इसमें ऐड हो जाता है। बट मान लीजिए मुझे इतना ज़्यादा बड़ा ट्रांजिशन नहीं चाहिए, मुझे छोटा ट्रांजिशन चाहिए, तो इसे मुझे एडिट या एडजस्ट करना होगा कुछ ऐसे। अब यही ट्रांजिशन अगर मुझे बार बार हर एक क्लिप पे करना पड़ा तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो उसे फिक्स करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, तो उसे फिक्स करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे इफेक्ट्स में और इन जो तीन लाइंस है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है सेट डिफ़ॉल्ट ट्रांजिशन ड्यूरेशन, इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन हमें मिल जाता है कि जो ऑडियो ट्रांजिशन का डिफ़ॉल्ट ड्यूरेशन है वो तीन सेकंड्स का है। तो मुझे तीन सेकंड्स नहीं चाहिए, मुझे चाहिए पॉइंट थ्री सेकेंड। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि मेरा जो डिफ़ॉल्ट ट्रांजिशन हो एक ऑडियो से दूसरे ऑडियो में ये पॉइंट थ्री सेकेंड्स का हो, तो मैं इसे सेट कर दूंगा। तो अब जब कभी भी मैं वो ऑडियो ट्रांजिशन ऐड करूंगा कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस करके, तो वो होगा पॉइंट थ्री सेकेंड्स का। अगर अब मैं चाहूँ तो सारे ही क्लिप्स को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ और फिर जाऊँगा control shift D and boom, ये सारे क्लिप्स पे ऐड हो जाएगा, saving you a lot of time. अब जो नेक्स्ट स्टेप है मेरे पास आपके लिए वो है रिप्लेसिंग फॉन्ट्स। अब यहाँ पर मेरे पास एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, जिसमें तीन वीडियोस है और तीनों वीडियोस के ऊपर तीन अलग-अलग टेक्स्ट मैंने ऐड किए हुए हैं। अब मुझे इन तीनों ही टेक्स्ट के जो फॉन्ट्स है उन्हें एक साथ चेंज करना हो तो वो हम कैसे करेंगे? हमें बेसिकली इन्हें सिलेक्ट करना है, जाना है ग्राफिक्स एंड टाइटल्स में और यहाँ हमें एक ऑप्शन मिलता है replace fonts in project. And फिर यहाँ से मुझे जो भी फॉन्ट चाहिए, जैसे कि ये फॉन्ट अगर मैंने यूज़ किया है तो इसे मैं रिप्लेस कर दूंगा, तो मैं इस फॉन्ट को सिलेक्ट करूँगा और फिर यहाँ पर जाकर जो भी मुझे फॉन्ट सिलेक्ट करना है, तो मान लीजिए मुझे ऐड करना है एक्सिस, तो मैं इसे एक्सिस पे सेट कर दूंगा, क्लिक करूँगा ओके पर। अब जहाँ जहाँ पर भी इंटेग्रल यूज़ किया था मैंने वो फॉन्ट एक्सिस फॉन्ट में चेंज हो गया है। अब इसी तरह मैं फिर से जाके अगर चेंज करना चाहूँ तो वो मैं फिर से कर सकता हूँ। इस बार मैं सेलेक्ट करूँगा एक्सिस फॉन्ट को और मुझे मान लीजिए ऐड करना है ये फॉन्ट एंड बूम, यहाँ पर ये चेंज हो चुका है। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही ईजी। एंड जो लास्ट स्टेप है उसमें आपको कुछ नहीं करना है, बस इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि मैं बहुत सारे Premiere Pro के वीडियोस जल्दी ही अपलोड करने वाला हूँ इस तरीके से, ताकि आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने मिले एंड जल्दी सीखने मिले। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा आपको आज का ये ट्यूटोरियल। और अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, Dope Motions और Nikhil Pawar पे, लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.